दूस एटी इंडिया अपने पत से स्तीफा देख सकते हैं और नई सरकार का ग्रेट रहन हो सकता है 28 जनवरी को शपत ग्रहन फिर एक बार लेकिन एजबार उनके साथ बीजेपी होगी सुशील मोदी समें दो उपमुख्य मंत्री भी हो सकते हैं राजनीती में दुश्मनी दोस्ती कुछ भी स्थाई नहीं होता है इस चीज को इस लाइन को पूरी तरीके से तर्क के साथ साबित कर रहा है नतीश कुमार और हमारे साथ हमारे तीन सायोगी लाइफ जुड रहे हैं हमारे साथ चंद्रमोहन लगातर बने हुए हैं और मानव बने हुए हैं और आमिद सबसे पहले चंद्रमोहन का रुख करेंगे चंद्रमोहन आपने भी सोचा था जब पिछली बार शपत ग्रेंट समारो कवर कर रहे थे कि दुबारा इस बार मौका मिल जाएगा नितीश कुमारी सीम रहेंगे लेकिन सुशील कुमार मोदी हो जाएंगे डेफ्टी सीम बिल्कुल देखिए ये कोई नहीं सोचा था लेकिन राजनीतिक संभावनाओं का खेल है और उसी संभावनाओं के तहत नितीश कुमार ने एक बार फिर से अपनी नई जो है रास्ता वो तालास की है 28 तारीक को J.U का एक आरिक्रम होना था वो रद कर दिया गया है महराणा प्रताप का कारिक्रम बड़ा जो मीलर स्कूल बुक कर आया गया था उसमें तमाम कारेकरताओं को भी कहा गया था पहुंचने के लिए वो रद कर दिया गया है और साथ ही जितने भी जेडियू के विधायक और मंत्री हैं जो मंत्री हैं वो जिला प्रभारी होते हैं 26 जनवरी को वो पहुंचते हैं और उसके बाद वो जंडा फैराकर और उनको साफ तर पर निर्देश दिया गया है कि वो प कि जो सुत्रों से जानकारी मिली है उसके मुताबिक नितीश कुमार कभी भी इस्तिफा देखा और उसके बाद रहे कि खेल जो है वो होने वाला है मैं लोटूंगी चंद्रमोहन आपके पास लेकिन बड़ी खबर लगाता और आपको बता रहे हैं जापर भारतिय जुनता पार्टी के साथ मिलकर नितीश कुमार एक बार फिर से सरकार में आ सकते हैं लेकिन इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दे जीतन राम मान जी ने इशारा किया है उन्होंने ट्वीट किया उन्होंने कहा कि आज ही उनकी तरह से कहा गये कि आज ही खेला हो जाएगा समझा जा सकता है कि उनका अशारा है कि आज ही दितीश कुमार इस्तीफात दे सकते हैं आज ही हो जाएगा का जी खेला रे यह थोड़ा वो बिहार की भाषा में अपने इस ट्वीट को लिख रहे हैं प्रशान्त हमारे सायोगी में हमारे साथ लगातार बने वे और चंद्रमोंन जीतन रामाजी का ये ट्वीट कि आज ही हो जाएगा खेला क्या आज ही एक बड़ा फैसला ब्यार में होने जा रहा है बिल्कुल देखिए आज सुबा में ही जीतर नामाजी से मेरी बात हुई है और सधे हुए वो राजनेता है इसे पहले मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और अगर इस तरह की बात वो ट्वीट पर कर रहा है तो साफ तोर पर इस सारा समझा जा सकता है क्योंकि एंडिये क्रम रद कर दिये हैं आगे के और अपने सभी विदायकों को पटना वापस बुलाया है बिहार में हर बदलते समय के साथ घटना क्रम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और जेडियू ने अपने विदायकों को पटना बुला लिया है अपने आगे के सभी क्रम रद कर द प्रदेश में जहां जहां बर्भी कारिक्रम है वो वापस पटना लोटे हैं चंद्रबोहन जेडियू की ओरते अपने विधायकों को पटना भुलाया जाना किस तरह के संकेत क्या आज और होने वाला है वजे क्या बताई गई बिल्कूल देखिए यह सीधा सीधा संकेत दिख रहा है जिसमें जेडियू के तमाम विधायकों को यह कहा गया है कि वो पटना पहुँचे साथी जो मंत्री जिला प्रभारी होते हैं आज के दिन 26 जनवरी के दिन वो लोग जिला में पहुंचते हैं और जो भी प्रभारी मंत उस कारे समिती की बैठक में क्या होती है यह सबसे इंपोर्टेंट है लेकिन अभी क्या जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक यह कहा जा रहा है कि नितीश कुमार कभी भी इस्तिफा दे कर और 28 तारीक को सपत ले सकते हैं नई सरकार के साथ नए गड़बंधन के साथ तो नि लेड़देश दिये जा रहे हैं जेडियू की और से पाटी कारिकरताओं को तो यह साफ तोर पर संकेत भी दिखाता है कि नितीश कुमार रभ महागडबंधन को छोड़ने का मन बना चुके हैं यही वज़ा है कि 28 तारीक को महाराना प्रताप के नाम पर एक बड़ा कारिकर हम पटना के मिलर ग्राउंड में आयोजित किया गया था जिसको रद कर दिया गया है और तमाम जो कारिकरता हैं उनको फोन करके यह कहा जा रहा है कि 28 तारीक को पटना पहुचने की जरूरत नहीं है जो कारिकरता महाराना प्रताप के कारिकरम में पहुचने वाले थे तो कह खाली चेहर यहाँ पर रखी हुई है यानि लगी हुई दोनों कुर्सियों पर दोनों आसी नहीं हुए बलकि बीच में कुछ स्थान खाली छोड़ दिया गया था क्या ये दूरी अब और जादा आगे बढ़ने के ही संकेत हैं ये तस्वीर एक संकेत के तोर पर भी देखी और समझी जा सकती है गणतंतर दिवस्तमारों का एकास कारिकरम और चंद्रमोहन ये तस्वीर गणतंतर दिवस्तमारों का एकास कारिकरम और चंद्रमोहन ये तस्व बहुत जरूरी है कल कबिनेट की बैठक थी जिसकी ब्रिफिंग नहीं हुई और जो सुत्रों से जानकारी मिली उसके मुताबिक तेजस्वी यादाव जब कबिनेट की बैठक में पहुँचे तो उनके एक वेभाग का उसमें फाइल आना था लेकिन वह आया नहीं जिसको ले आप साफ तोर पर देख सकते हैं मुख्य मंत्री और एक बीच में चेयर खाली है उसके बाद उप मुख्य मंत्री बैठे हैं जबकि आम तोर पर यही होता है पिछले तस्वीरों की अगर आप बात करेंगे जहां पर हम खुद मौजूद थे पटना के गाधी मैदान में निती कुमार तेजस्वी के तरह पलट कर देखे तक नहीं जो साफ तोर पर यह बया कर रहा है कि जो दूरी थी वह खाई में तबदील हो चुका है और नितीश कुमार ने यह मन बना लिया है कि महा गड़बंधन में और खास तोर पर जो बिहार में अभी सरकार चल रही है जिसके गटबंधन के मुख्यमंत्री नितीश कुमार है उनके साथ नहीं रहना है और यही वज़ा है कि आज जो खाली चेर दिखाई दिया इसका साप संकेत और कल जो काबिनेट की बैठक थी उसमें होट टॉक होना नितीश कुमार के खासे अधिकारी से जो करीबी अधिकारी है उन इस वक्त अलग हुए थे नितीश कुमार उस वक्त उन्होंने साफ तौर पर वज़ा बताई ती लेकिन इस बार की वज़ा क्या होगी यह देखने वाली बात होगी लोटेंगे चंद्रमोहन आपके पास लेकिन बिहार के सूत्रों के अवाले से बहुत बड़ी खबर आपक अगर जेडियो बीजेपी के साथ आती है तो नितीश कुमार ही सीम बने रहेंगे लेकिन बीजेपी ने पूरा फॉर्मला तैग कर लिया है नितीश कुमार मुख्या मंतरी बने रहेंगे जबकि उप मुख्या मंतरी बीजेपी से होंगे बीजेपी से दो मुख्या मंतरी हो जैसा की चंद्रमोहन बता रहे कि सुशील कुमार मोदी जो है वो हो सकते हैं और जो अनकारी के लिए हमारे सयोगी अमित लगातार हमारे साथ लाइव बने हुए हैं अमित देखे 2017 में जिस वक्त नितीश कुमार अलग हुए थे उस वक्त उन्होंने साफ तौर पर का था कि ल अचले दो तीन महीनों से जो जो जेडियू है और जेडियू उनके बीच में दूरियां साफतार पर नजर आ रही थी सारवजनिक कारक्रमों पर सारवजनिक मंचों पर नितीश कुमार और इसके अलावा लालू प्रसाद यादों की मौजूदगी एक साथ बहुत कम देखन कुरसी इसने सारी कुछ सब कुछ इसमी ने बया कर दिया कि अब स्क्रिप्ट लिखी जा चुकी है लेकिन इसके पीछे पहले क्या हुआ है यह बहुत जाना जरूरी है देखे कल रात एयरपोर्ट पर जदियू महासचेव केसी त्यागी और समराच चौधरी एक साथ पाहर निकले हैं एक एक पास उनकी गाड़ी खड़ी थी और उसके बाद अमिशा के गर एहम बैटक होती है उसके बाद आज सुबह जो बीजेपी के वरिष्ट नेता है बिहार से सुचील मुदी वो वापस बिहार के लिए रवाना होते हैं उन्होंने नितीश कुमार के लिए प मिटनी लोग जाते हैं साथ नितीश कुमार के साथ जाते हैं जी पेंतालिस और अठार क्ल मिलाकर हो जाता है 120 इस वक्त 123 का अंखड़ा होगा अगर दोनों लोग जेडियू और बीजेपी साथ आ जाते हैं मानव केसी त्यागी के घर के बाहर से हमारे साथ में जुड़ र पहले हैं जहां पर जेडियू को आफिस है दिली में जनतर मंतर रोड पर और जहां पर केशी त्यागी का घर है तक्रीबन 20 मिनट का यह रास्ता है आई गर्टांतर दिवस है तो सड़क है थोड़ी खाली है तो एक सन्नाटा वैसे भी है और दूसी तरफ एक सन्नाटा ऐसा है तक पूरी तैफ नहीं हो जाती अधसा सभी बड़े नेताओं को बात करने के लिए मेडिया से मुना कर दिया गया है और आप तीन चीज़ों को खासतों समझेगा, चौवी सारीक जब प्रदानमंत्री मोधी, जेपी नडडा और अमिशा जी की बैटक हुई थी, उसके बाद अगले दिन ही समराड चौदरी को दिल्ली बुलाए गया था, और तब केसी त्यागी और समराड चौदरी की मुलाकात तो तमाम चीज़े हैं, दोनों पार्टियों की नेता मिलते हैं, मुलाकात होती है, लेकिन क्या कुछ हो रहा है, उसके बारे मेडिया में अभी साफ़त और से नहीं कहा जा रहा है, क्योंकि जैसी ख़बरे बिहार से आ रही है, वो कही लाकिन एक पहुत बहुत बड़ी हम बात किये कि राजनीती में कभी भी दर्वाजा किसी के लिए बंद नहीं होता है, तो देखे इन शब्दों पर गौर्की जी यह वही चुशील मोदी थे जो कल तक नितीश कुमार को निशाने पर लेते थे और उनके अलोशना करते थे लेकिन आज दिल बहुत बड़ा इसका कर रहा है, दर्वाजा कुल भी सकता है, और कारिस्मिथी की कल बैठ़क वी बुला ली गई है, सभी कैड़र को विश्वास में लेने की कोशिस्ट चल रही है, बीजपी अलाकमान की तरफ से कल पटना में परदेश कारिस्मिथी की बैठक बैठक बु तो क्या सर्मान लिया आजा कि नितिश कुमार के लिए दर्वाजा खुल गया वो आ रहे हैं अमेद दर्वाजा खुल सकता है कभी पर्मनेंट सियासत में बंद नहीं होता क्या आप पूरे रास्ते लगभग खुले-खुले से दिखाई देने लगें और जो बिलकुर प्रशान देखें जो हमारे सहियोगी चन्मोहन अभी कह रहे थे कि नितिश कुमारे सीफा देंगे और दोबारा मुखे मंत्री बन सकते हैं कम से कम उन बयानों को जोड़ते हुए आज की ये जो बाइट है ये सबसे बड़ी राजनेतिक डवलप्मेंट ने इस पूरे प्रकट को जोड़ते हुए बाइट है क्योंकि सुशील मोधी वही नेता रहे हैं जो प्रकर आलोचक रहे हैं सुशील मोधी हमलावर रहे हैं लेकिन पहली बार उन्होंने ये काया कि दर्वाजा जब बंद हुआ है तो दर्वाजा खुल भी सकता है और क्यों खुल सकता है उसके पीछे चार एम डवलप्मेंट हुए पहला डवलप्मेंट हुआ कल जेडी उर के राश्री मासर्चिफ के सित्यागी और समराच चौधी बिहार बीजेपी अध्यक्ष एक साथ दिल्ली एरपोर्ट से निकलते हैं हालकि दोनों अलग-अलग दावा करते हैं उसके बाद जो बीजेपी के प्रभारी है बिहार के विनो तावडे उनके घर बिहार बीजेपी के नेताओं की बैठक होती है उसके बाद बीजेपी अध्यक्ष जपिए नडड़ा हो पर पहंपर पॉटर न जाते हैं यहाँ पर उसका मतलब की इन्डिकेशन तैंः हो चुका है और जो उनको तो हिंट दी जा चुकी है और बहुत वरिश्ट नेता है वो मुक्यमंत्री भी रह चुके सुषील मोदी और अगर उनका ये बयान आता है कि दरवाजा जब बंद हुआ है तो खुल भी सकता है तो इसका मतलब की बात बहुत आगे बढ़ चुकी है अब ये बस अब ये अनॉंस्मेंट होगा और आगे जो तमाम नेता हैं वो आते आगे आकर क्या कहते हैं क्याहते बब ये उनका ये प्रवाज़ ये बाता हैं झाल झाल